हाय एवरीवन, मेरा नाम आकाश है और यार इस वीडियो से हम बात करेंगे कुछ बेहतरीन सवालों की, ठीक है। तो यार Stack की पहली प्रॉब्लम हम करेंगे जहाँ पे आपको लगेगा कि यार सच में Stack एक धांसू चीज़ है, ठीक है। तो पिछली वीडियो में अगर आपको ध्यान हो, अगर आपने देखी हो, नहीं देखी तो मैं रिकमेंड करूंगा देखो, तब ये चीज़ समझ में आएगी, ठीक है। तो पिछली वीडियो अगर आपने देखी हो तो वहाँ पे मैंने बात की है कि कैसे किसी एक एन स्क्वायर वाली प्रॉब्लम को मैं एन में रिड्यूस कर सकता हूँ, ठीक है। जहाँ पे एन स्क्वायर टाइम लग रहा है वहाँ पे मैं उस प्रॉब्लम को कैसे बिग ऑफ एन में कर सकता हूँ, ठीक है। और मैंने सबसे इंपॉर्टेंट जो बात बताई है पिछले वीडियो में, ये बताई है कि कैसे हम एक प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करते हैं कि हाँ यार इस प्रॉब्लम में Stack लगकर, अगर मैं Stack लगाऊंगा तो यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। तो अभी वो चीज़ मैं फिर से रिपीट नहीं करूंगा, अगर आपको देखना है तो वापस जाओ, पुर-, पुरा-, पुरानी वीडियो देखो, आइडेंटिफिकेशन के नाम से वो प्रॉब्लम है, वीडियो है, और उसको आप देख सकते हो। ग्रेट। फिलहाल के लिए जो सबसे पहली प्रॉब्लम हम लोग करने वाले हैं वो है नेक्स्ट Greater Element, ठीक है। तो यहाँ पे हम वो सारी चीज़ें बात करेंगे जो हमने पिछली वीडियो में आइडेंटिफिकेशन पे बात करी थी, एंड फिर देखते हैं कि कैसे इसके अंदर Stack एप्लीकेबल है, ठीक है। तो प्रॉब्लम का स्टेटमेंट मैं पहले आपको क्लियर कर देता हूँ कि प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम का स्टेटमेंट ये है कि आपको कुछ एरे की फॉर्म में कुछ सेट ऑफ नंबर्स दे रखे हैं एंड आपको हर एक नंबर के लिए उससे जस्ट नेक्स्ट Greater Element निकालना है टू द राइट, ठीक है। इसके कम, ये वैसे इनकम्प्लीट है, यहाँ पे टू द राइट भी आएगा, ठीक है। फिर एक प्रॉब्लम है जो कि next greater element to the left भी है, ठीक है। इस तरीके से मल्टीपल वेरिएंट्स बनेंगे यहाँ पे और हम देखेंगे कि कैसे कैसे छोटा छोटा चेंजेस करके हम हर एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाल सकते हैं, ठीक है। ग्रेट। फिलहाल के लिए Problem Statement क्लियर करता हूँ। सो 4 का जो नेक्स्ट Greater Element है टू द राइट वो है 5, इसलिए 5 यहाँ पे आया। ये इनपुट है, ये आउटपुट है, ठीक है। 5 का जो राइट साइड में जस्ट नेक्स्ट Greater Element है वो है 7, तो 7 यहाँ पे आ गया। 7 का अगर नेक्स्ट Greater Element देखूँ राइट में तो वो 8 है, तो 8 इसके कॉरेस्पॉन्डेंस एरे में आ गया। अगर 8 का जस्ट नेक्स्ट Greater Element देखूं तो कोई भी नहीं है, इसलिए 8 के कॉरेस्पॉन्डेंस माइनस वन आ गया, ठीक है। 2 का अगर नेक्स्ट Greater Element देखूं टू द राइट तो वो 6 है, और अगर 6 का नेक्स्ट Greater Element देखूं टू द राइट तो वो अगेन माइनस वन है, ठीक है। So this is how we have to find the solution, we have to find an array जिसके अंदर उस पर्टिकुलर गिवन एरे के, अ, कॉरेस्पॉन्डेंस हमारे पास आउटपुट हमें मिल जाएगा, ठीक है। ग्रेट। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि इस प्रॉब्लम को, अ, इसका, इस प्रॉब्लम का नेव सॉल्यूशन क्या है, मींस बेसिक सॉल्यूशन क्या है, ठीक है। Now in this case let's say I want to find out, I, I want, I want to find out the greater element, just greater element of 5, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, अपने जे को यहां से स्टार्ट करूंगा 3, उससे आई प्लस वन से जस्ट, ठीक है। और मैं क्या करूंगा, इस जे को इटरेट करना स्टार्ट करूंगा from I plus one to the last of the array. So 3 is not greater than 5, तो मैं जे को आगे बढ़ा दूंगा। 1 is not greater than 5, मैं जे को आगे बढ़ा दूंगा। 2 is not greater than 5, मैं फिर से जे को आगे बढ़ा दूंगा। Now 6 is greater than 5, तो मैं यहाँ पे रुक जाऊंगा। इट मीन्स मैं 5 के कॉरेस्पॉन्डेंस 6 एलिमेंट को यहाँ पे डाल दूंगा, ठीक है। सो ऐसा कर कैसे सकते हैं, देखो दो लूप लगेंगे। पहला लूप आई की वैल्यू 0 से लेकर के आपके पास एन तक जाने वाला है, ठीक है, इस नंबर तक, एन माइनस वन तक बोल सकते हो आप, ठीक है, इस नंबर तक। और जो दूसरे वाला लूप होगा, इसका inner loop, j is equals to I plus one से अगेन एन माइनस वन तक जाने वाला है, ठीक है। मीन्स आप, आप हर एक आई के लिए जे प्लस वन से स्टार्ट करते हो और फिर यहाँ पे तुम अपनी कंडीशन लिख सकते हो कि if, if A of I is smaller than A of J किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे, तो आप उसको प्रिंट कर दोगे, ठीक है, और आप इस पर्टिकुलर इटरेशन के लिए कंटिन्यू कर दोगे, ठीक है। तो फिर उस केस में आपका आई एक आगे इंक्रीमेंट हो जाएगा, ठीक है। So this is how you can write the naive solution to this problem which will take big of n square time, ठीक है। ये सॉल्यूशन आपका एन स्क्वायर टाइम में हो जाएगा। But the, but the problem is interviewer आपको ये बोलेगा कि सर मुझे आपको ए एन इसको एन स्क्वायर में नहीं करना है, आपको इसको रिड्यूस करना है बिग ऑफ एन में, ठीक है। तो मैंने लास्ट वाली प्रॉब्लम में ये बताई थी कि सबसे पहले तो फाइंड आउट करो कि प्रॉब्लम एरे की है। हाँ सर ये प्रॉब्लम एरे की है, बिंदास। आपने ऑफ एन स्क्वायर वाला सॉल्यूशन इसका बिल्कुल हल्के में कर दिया है, कोई दिक्कत नहीं हुई। ये भी मैंने आइडेंटिफिकेशन बताया था कि प्रॉब्लम एरे की हो, एन स्क्वायर में आप सॉल्यूशन कर पा रहे हो। फिर आपको इंटरव्यूअर कह रहा है कि सर इसको बिग ऑफ एन में कर दो, तो आपको एक चीज़ देखनी है कि ये जो ऑफ एन स्क्वायर वाला सॉल्यूशन है, क्या ये ऐसा था कि बाहर वाला लूप आई की वैल्यू जीरो से लेकर के एन माइनस वन तक है, इनर लूप जो है जे, जे की वैल्यू वो आई पे डिपेंड कर रही है, मीन्स आई से लेकर के एन तक जा रहा है, या फिर आई से जीरो तक जा रहा है, या फिर जीरो से एन माइनस वन, जीरो से आई तक जा रहा है, या फिर एन माइनस वन से आई तक आ रहा है। तो ये कुछ आइडेंटिफिकेशन मैंने आपको बताया था, इस वजह से मैं बार बार बोल रहा हूँ कि आप पिछली वीडियो एक बार देख लो अगर नहीं देखी तो, ठीक है। तो मैंने आपको बोला था कि यहाँ पे हंड्रेड परसेंट Stack लग जाएगा, ठीक है, हंड्रेड परसेंट Stack लग जाएगा, लेकिन कंडीशन ये है कि इंटरव्यूअर आपको बोलेगा उसको एन स्क्वायर एन में करने के लिए, ठीक है, और वो प्रॉब्लम डूएबल होनी चाहिए तभी। ऐसा मत करना कि बबल सॉर्ट को आप लेकर के बैठ जाओ कि बबल सॉर्ट में भी जो है डिपेंडेंसी लगती है, या फिर सिलेक्शन सॉर्ट में से डिपेंडेंसी लगती है इनर लूप की आउटर लूप की आपस में, तो उसको भी हम क्या एन में कर सकते हैं। नहीं यार, ऐसा नहीं है। इंटरव्यूअर बोलेगा आपको तभी आपको करना है, इंटरव्यूअर कभी बबल सॉर्ट या सिलेक्शन सॉर्ट के लिए नहीं बोलेगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको थोड़ा ध्यान रखनी है। बट ऑलमोस्ट अगर कभी इंटरव्यूअर ऐसे बोलेगा तो वो प्रॉब्लम डूएबल होगी। Great, now let's talk about this problem that how we can actually do this using stack, ठीक है। Stack को, Stack को यूज करके हम कैसे इस प्रॉब्लम को कर सकते हैं। सर सबसे पहला फंडा क्या है, ठीक है, लेट से मैं इस एरे को ही लेता हूँ, ठीक है, लेट से मैंने एरे लिया फोर। अब आपको दो चीज़ें याद रखनी है कि हम एक Stack बिल्ड करेंगे सबसे पहले तो, ठीक है, और एक हम अपना एरे बिल्ड करेंगे जिस एरे के अंदर हमें अपना आउटपुट चाहिए, ठीक है, जिस एरे के अंदर हमें अपना आउटपुट चाहिए इसके correspondence element. Now next greater element to the right के लिए आप एक चीज याद रखो कि हम राइट से स्टार्ट करेंगे अपना इटरेट करना, ठीक है। मींस हमारे पास जो आई एथ एलिमेंट होगा हम उस आई को यहां से स्टार्ट करेंगे, ठीक है, राइट से। और Stack के अंदर जो आपके पास स्टोर होने वाला है वो हर एक आई एथ एलिमेंट के राइट वाला एरे स्टोर होगा। दो चीजें याद रखनी है आपको कि राइट वाला जब भी प्रॉब्लम आए तो आपको राइट साइड से स्टार्ट करना है डिक्रीमेंट ऑर्डर में। आप आई को एन माइनस वन से लेकर के जीरो तक लेकर के आओगे और आपको इस Stack के अंदर हर एक आईथ एलिमेंट के राइट साइड पूरा एरे इसके अंदर स्टोर करके रखना है, ठीक है। अब ध्यान से समझते रहना। देखो अभी क्या है कि करंट आई मेरे पास एन माइनस वन को है और Stack आपके पास एम्प्टी है, तो जब भी आपके पास Stack एम्प्टी होगा तो आप अपने एरे के अंदर किसको डाल दोगे, माइनस वन को। पहले सुनते रहो, ठीक है, प्रॉब्लम का जब सॉल्यूशन निकाल लेंगे हम, पूरा इटरेट कर लेंगे, आपको समझ में आ जाएगा कि क्या हो रहा है, ठीक है। मैंने माइनस वन को इंसर्ट करा लिया। Now I will increment my I, ठीक है, और इस ये जो सिक्स वाला एलिमेंट था मैंने इसको Stack के अंदर पुश कर दिया, ठीक है। मैंने सिक्स को Stack के अंदर पुश करा और आई को मैंने इंक्रीमेंट करा, ठीक है। नाउ अब मैं करंट आई को चेक करूंगा कि करंट आई जो एलिमेंट है मेरे पास और जो मेरे पास Stack में एलिमेंट है, मींस Stack के जो टॉप पे एलिमेंट है, ये मेरे पास टॉप एलिमेंट है, ठीक है। तो क्या ये टॉप एलिमेंट, क्या Stack का top is greater than A R R of I, क्या करंट ए आई जो एलिमेंट है मेरे पास टू, वो क्या छोटा है मेरे पास Stack के टॉप से, या फिर आप यूं कह लो कि क्या Stack में जो टॉप पे एलिमेंट पड़ा हुआ है क्या वो बड़ा है मेरे पास ए आर आर ऑफ आई से? अगर वो बड़ा है, अगर Stack में जो टॉप पे एलिमेंट पड़ा हुआ है अगर वो बड़ा है, यहाँ से आप इसको कॉपी कर दोगे तो आपके पास सिक्स आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। ये कंडीशन लगाई है मैंने बस, ठीक है। अच्छा, अब क्या करोगे आप, इस टू को यहाँ पे पुश कर दोगे Stack के अंदर और आप अपने करंट आई को आगे इंक्रीमेंट कर दोगे, ठीक है। नाउ आपको फिर से क्या चेक करना है, आपको फिर से चेक करना है कि क्या करंट एट जो है मेरे पास, current A R of I, क्या वो छोटा है मेरे पास Stack के टॉप से, या फिर आप यूं कह लो कि क्या Stack का टॉप बड़ा है करंट ए आई से, नहीं है बड़ा। तो देखो जब ये कंडीशन ट्रू होती है, देखो ध्यान से सुनना मेरी बात, जब ये मेरे पास कंडीशन ट्रू होती है तो जो Stack का टॉप एलिमेंट होता है वो मैं अपने एरे, वो मैं अपने आंसर एरे में पुश कर देता हूँ। समझना बात ध्यान से, जब भी ये कंडीशन ट्रू होती है तो मैं अपने Stack का जो टॉप एलिमेंट है उसको मैं अपने आंसर एरे में पुश कर दिया था। लेकिन जब ये कंडीशन मेरे पास फॉल्स होती है, ठीक है, फॉल्स होती है, तो तब मैं क्या करता हूँ, Stack में से पॉप करना स्टार्ट करता हूँ। और जब तक पॉप करूंगा जब तक मेरे को करेक्ट चीज़ नहीं मिल जाएगी, जब तक मेरे को ये कंडीशन ट्रू नहीं हो जाएगी, ठीक है। समझो अब ध्यान से। अब देखो करंट टाइम मेरे पास एट है, मेरे पास Stack का टॉप एलिमेंट छोटा है, तो मैं क्या करूंगा, पॉप करूंगा। तो मैंने इसको पॉप किया। अब करंट टॉप मेरे पास सिक्स पे आ गया, भाई पहले इस पे था, टू पे था वो करंट टॉप, और अब मेरे पास करंट टॉप टू से हट करके सिक्स पे आ गया, ठीक है। क्या अभी भी Stack का टॉप एलिमेंट बड़ा है मेरे पास ए आर आर ऑफ आई से? नहीं। तो मैं क्या करूंगा, इसको फिर से पॉप करूंगा। तो मैंने फिर से पॉप किया, ठीक है। अब मैंने फिर से चेक करा कि क्या Stack का टॉप, अब क्योंकि Stack तो एम्प्टी हो गया, और मैंने आपको क्या बताया था कि जैसे ही आपके पास Stack एम्प्टी हो, जैसे ही आपके पास Stack एम्प्टी होता है, ये कंडीशन ट्रू होती है, तो आप अपने आंसर एरे में क्या डाल दोगे, माइनस वन। तो मैंने यहाँ पे माइनस वन डाल दिया, और मैंने जब माइनस वन डाल दिया तो मैंने इस एट को Stack में पुश कर दिया। सो अब आपका टॉप वेरिएबल जो है वो एट को पॉइंट कर रहा है, ठीक है, ग्रेट। अब आप क्या करोगे, अपने आई को फिर से आगे बढ़ाओगे, ठीक है। मैं इसको एक बार और एग्जाम्पल पे समझा दूंगा। अपने आई को फिर से आपने आगे बढ़ाया, आपका आई इस बार सेवन पे आ गया, तो आप फिर से चेक करोगे कि क्या Stack का टॉप जो है वो सेवन से बड़ा है, हाँ जी बड़ा है। तो आप क्या करोगे, सिंपली उसको अपने आंसर एरे में पुश कर दोगे Stack के टॉप को, और आप इस सेवन को इसमें पुश कर दोगे Stack के अंदर।
अब आप अपने आई को फिर से आगे बढ़ाओगे, आप चेक करोगे क्या Stack का टॉप इस करंट आई से बड़ा है, हाँ seven is greater than five, तो आप फिर से क्या करोगे, इस आंसर एरे में अपने सेवन को डाल दोगे और आप अपने इस फाइव भी, फाइव को भी पुश कर दोगे अपने इस Stack के अंदर। नाउ अब आपने आई को डिक्रीमेंट करा, फोर पे आ गया। नाउ अब आप क्या करोगे, फिर से Stack का टॉप एलिमेंट कैलकुलेट करोगे और क्या Stack का टॉप करंट आई से बड़ा है, हाँ ग्रेटर देन है, तो फिर से कंडीशन ट्रू, आप फिर से Stack का टॉप एलिमेंट अपने एरे के अंदर पुश कर दोगे, आंसर एरे के अंदर पुश कर दोगे। Now at this point of time आप इंक्रीमेंट करोगे आई को फिर से, मतलब डिक्रीमेंट करोगे, और इस बार आई जो है जीरोथ पोजीशन से भी लेस देन को पॉइंट कर रहा है, तो यहाँ पे आपका एरे खत्म हो गया। और जैसे ही आपके पास ये एरे खत्म होगा, आपके पास जो आंसर आएगा वो एकदम करेक्ट एरे आ जाएगा, लेकिन ये रिवर्स्ड पोजीशन में। आप ध्यान से देखो, अगर मैं इस एरे को रिवर्स कर दूं तो रिवर्स करने के बाद क्या बनेगा, तो आप इस एरे को चेक कर सकते हो अपने इस एरे से, five seven eight five seven eight minus one six minus one. तो this is how you will get the answer of your question. ठीक है, एक काम करते हैं, मुझे भी पता है कि थोड़ा सा जल्दबाजी हो गई है, फिर से एक और एग्जाम्पल लेते हैं। ठीक है, एक और एग्जाम्पल लेते हैं और बढ़िया से एक बार फिर से इसको समझने की कोशिश करते हैं और आप लोग भी फिर से एक बार समझना। ठीक है, मैंने सब कुछ रब कर दिया है, लेट्स टेक अनदर एग्जाम्पल। ठीक है यार, तो मैंने क्या किया है, मैंने एक ये वाला एरे लिया इस बार और इस एरे पे हम इटरेट करने की कोशिश करते हैं और देखते हैं कि इस आंसर एरे में हमारे पास कैसे हर एक एलिमेंट का Greater Element आ जाएगा। आपको दो चीजें ध्यान रखनी है कि इस आई का, करंट आई का राइट एरे इसके अंदर स्टोर होना है। ठीक है, बहुत ऑब्जर्व करना आप यहाँ पे क्या होगा। देखो करंट आई मेरे पास, Stack मेरे पास एम्प्टी है इनिशियली, तो जब आपके पास Stack एम्प्टी होगा ना, आप माइनस वन इस एरे के अंदर पुश कर दो। ठीक, माइनस वन इस एरे के अंदर आ गया। अब जो करंट आई का एलिमेंट है उसको आप Stack के अंदर डाल दो, तो मैंने माइनस वन, मैंने वन को यहाँ पे डाल दिया और आपके पास करंट टॉप जो है वो वन को पॉइंट कर रहा है। और अब आप क्या करोगे, इस आई को जो है इंक्रीमेंट कर दो, मतलब डिक्रीमेंट कर दोगे। अब ध्यान से देखो, इस टू का राइट एरे मेरे पास Stack के अंदर पड़ा हुआ है, ऑब्जर्व करो, इस टू का राइट एरे मेरे पास Stack के अंदर पड़ा हुआ है। ठीक है, ग्रेट। अब क्या करेंगे हम, Stack के टॉप को देखेंगे कि क्या Stack का टॉप एलिमेंट मेरे पास ग्रेटर है इससे, इस चीज को कंडीशन को याद रखो, Stack का टॉप क्या ग्रेटर है मेरे पास ए आर आर ऑफ आई से, अगर ऐसा है तो Stack के टॉप को आप यहाँ पे ले आओ। ठीक है, यहाँ पे कॉपी कर दो, कॉपी करना है, मूव नहीं करना, कॉपी करना है। Stack के टॉप को यहाँ, ठीक है, कॉपी कर दो, जो कि अभी ये कंडीशन मेरे पास फेल हो रही है। Stack का टॉप ग्रेटर देन नहीं है ए आर आर ऑफ आई से, क्या Stack का टॉप ग्रेटर देन है ए आर ऑफ आई से? नहीं है। तो आप क्या करोगे, अब ध्यान से सोचो, आपको हर एक एलिमेंट का राइट साइड से Greater Element निकालना है। लेट से मुझे को फोर का Greater Element निकालना है, तो एक बात बताओ, अगर वन मेरे पास Greater Element नहीं है और टू मेरे पास ग्रेटर है वन से, खुद से सोचो, टू मेरे पास ग्रेटर है इस वन से, तो क्या वन कभी किसी का Greater Element हो सकता है, नियरेस्ट Greater Element हो सकता है?
खुद से सोचो, टू मेरे पास ग्रेटर है इस वन से और वन टू के राइट साइड में है, तो क्या ये वन किसी का Greater Element हो पाएगा अब इधर की तरफ? जब यार खुद से सोचो, जब टू मेरे पास नियरेस्ट Greater Element टू पॉसिबल पड़ा हुआ है, ठीक है, तो वन तक तो वो कभी जाएगा ही नहीं, ठीक है। अगर मान लो यहाँ पे वन हो, कहीं राइट साइड में लेफ्ट साइड में कहीं वन पड़ा हो, तो जो वन का नियरेस्ट ग्रेटर होगा ना, लेट से यहाँ पे नाइन नहीं होता, वन होता, नाइन की जगह यहाँ पे वन होता लेट से, तो वन का जो नियरेस्ट Greater Element होगा ना दोस्त, वो टू होगा। ये वन कभी नहीं हो पाएगा अब, क्योंकि नियरेस्ट Greater Element मेरे पास टू बड़ा है इससे। तो मैं क्या करूंगा, मेरा कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि अगर किसी पॉइंट ऑफ टाइम पे आपको किसी आई का, किसी आई का, अ, किसी आई के कॉरेस्पॉन्डेंस Stack के अंदर टॉप एलिमेंट नहीं मिलता है, तो हम इसको पॉप इसलिए करते हैं क्योंकि ये वन अब किसी का भी कभी ग्रेटर हो नहीं पाएगा, nearest greater to the right कभी नहीं हो पाएगा, क्योंकि टू ऑलरेडी ग्रेटर है उससे। अगर होना होगा तो किसी का नियरेस्ट ग्रेटर वो टू हो जाएगा, वन कभी नहीं होगा अब। तो मैंने इसको पॉप कर दिया, और पॉप करने के बाद अगेन तुम खुद से सोचो Stack एम्प्टी हो गया, तो फिर से तुम इस टू के कॉरेस्पॉन्डेंस क्या डाल दोगे, माइनस वन डाल दोगे। अब आपको क्या करना है, पहली बात तो इस टू को इसके अंदर पुश कर दो Stack के अंदर, और अपने इस आई को जो है डिक्रीमेंट करो। आई आपके पास अब यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब जब आई आप पे आया, फिर से आप क्या करोगे, Stack का टॉप एलिमेंट फेच करोगे और चेक करोगे कि क्या नाइन मेरे पास बड़ा है, नाइन के, नाइन से बड़ा है मेरे पास Stack का टॉप, नहीं है। अब खुद से सोचो फिर से, जब नाइन आपको Greater Element मिल गया है तो टू और वन तो कभी मेरे पास काम में आने नहीं वाले। मैं हमेशा किसी भी पॉइंट की, किसी भी आईथ इंडेक्स की राइट साइड का एरे इसमें, इसके अंदर स्टोर करूंगा, लेकिन सिर्फ वो स्टोर करूंगा जो कि मेरे लिए इंफॉर्मेटिव है, समझ रहे हो, वो वो स्टोर करूंगा जो कि मेरे, मेरे लिए इंफॉर्मेटिव है। अब टू और वन कभी भी मेरे पास नाइन से ग्रेटर नहीं है, तो मेरे पास टू और वन को मुझे Stack के अंदर रखने की जरूरत भी नहीं है। तो अगर कि इन केस आपको Stack के टॉप पे Greater Element नहीं मिलता है करंट आई से, तो आप उसको पॉप कर दोगे, और जैसे ही आप पॉप करोगे, देखो फिर से Stack आपके पास एम्प्टी है, तो आप फिर से नाइन के कोरस्पॉन्डेंस माइनस वन डाल दोगे और इस नाइन को Stack के अंदर पुश कर दोगे और इस आई, आई को अपने पास डिक्रीमेंट कर दोगे। अब देखो Stack का टॉप आपके पास ग्रेटर है फोर से, Stack का टॉप ग्रेटर है फोर से, तो अब क्या करोगे आप, इस Stack के टॉप वाले एलिमेंट को यहाँ पे लेकर क्या होगे, कॉपी करोगे, और इस फोर को यहाँ पे भी कॉपी करोगे, Stack के अंदर भी पुश करोगे और अपने इस आई एलिमेंट को आगे डिक्रीमेंट कर दोगे, ठीक है, ग्रेट। अब फिर से चेक करो, देखो मेरे पास क्या फोर, क्या मेरे पास फोर जो है Stack का टॉप जो है, क्या वो मेरे पास बड़ा है फाइव से? नहीं है यार। तो आप क्या करोगे, अब देखो खुद से सोच लो आप, जब ये फाइव बड़ा है मेरे पास इस फोर से और फाइव टू द राइट है, तो क्या फोर कभी ठीक ठाक इंफॉर्मेशन है, ये फोर जो है क्या ये राइट इंफॉर्मेशन है, स्टोर कराने लायक है Stack के अंदर? नहीं, इसकी कोई जरूरत ही नहीं है हमें, क्योंकि अगर किसी का राइट, राइट में Greater Element होने वाला होगा तो, तो फाइव होगा या फिर नाइन होगा, ये फोर तो कभी नहीं होगा। तो मैंने इस फोर को डिलीट कर दिया, पॉप कर दिया। अच्छा पॉप किया, अब मैंने देखा कि जो Stack का टॉप एलिमेंट है करंट वो नाइन है, तो क्या नाइन मेरे पास बड़ा है फाइव से? हाँ नाइन बड़ा है फाइव से। तो आप क्या करोगे, इस नाइन को इसके अंदर अपने कॉपी कर लोगे और अब इस फाइव को भी आप पुश कर दोगे और अपने आई को जो है डिक्रीमेंट कर लोगे, तो आपका आई अब यहाँ पे आ गया।
अब फिर से आप चेक करोगे कि जो Stack का जो टॉप एलिमेंट है, क्या वो Stack का जो टॉप एलिमेंट है क्या वो ग्रेटर है सेवन से? नहीं है, वो ग्रेटर नहीं है सेवन से। तो आप क्या करोगे, इसको पॉप कर दोगे क्योंकि आपके लिए राइट इन्फॉर्मेशन है ही नहीं। अब आपका Stack का टॉप नाइन को पॉइंट कर रहा होगा। अब आप चेक करोगे कि Stack का टॉप सेवन से ग्रेटर है, हाँ जी बिल्कुल बड़ा है। तो आप क्या करोगे, इसमें नाइन पुश कर दोगे, एरे में आंसर में कॉपी कर दोगे और अपने सेवन को इसमें Stack में भी पुश कर दोगे। अब Stack का टॉप आपके पास सेवन है। अब आपके पास करंट आई जो है वो टेन को पॉइंट कर रहा होगा, ठीक है। अब जब करंट आई टेन को पॉइंट कर रहा है तो आप फिर से चेक करोगे क्या Stack का सेवन मतलब Stack का जो टॉप है क्या वो ग्रेटर है इस टेन से? नहीं है। तो आप इसको क्या करोगे, पॉप करोगे और अब आपके पास टॉप एलिमेंट किसको पॉइंट आउट कर रहा होगा, नाइन को पॉइंट आउट कर रहा होगा। क्या Stack का top element which is nine is still greater than ten? No. तो आप इस Stack के अंदर नाइन को भी पॉप कर दोगे, ठीक है। क्योंकि खुद से सोचो अगर टेन सबसे ग्रेटर है इस पूरी इंफॉर्मेशन से, तो कभी भी अगर इधर कोई एलिमेंट अब प्रेजेंट होगा, ध्यान से सोचने वाली बात है, लेट्स यहाँ पे कुछ भी एलिमेंट होता, लेट्स यहाँ पे टू ही होता, तो टू का नियरेस्ट ग्रेटर अब टेन एलिमेंट हो जाएगा, ये कभी नहीं होगा। तो इस वजह से मैं जितना भी ये एलिमेंट टेन से छोटा Stack के अंदर पड़ा है सबको पॉप कर दूंगा, सबको, ठीक है। तो अब क्योंकि मेरे पास नियरेस्ट ग्रेटर टेन होगा इसकी लेफ्ट वाले एरे के लिए, किसी के लिए भी पॉसिबल ये नहीं होगा कभी भी, तो इसलिए मैंने नाइन को भी पॉप कर दिया, नाइन को भी पॉप कर दिया। अब क्योंकि Stack एम्प्टी हो गया है तो अगेन मैं टेन के कॉरेस्पॉन्डेंस क्या डाल दूंगा, माइनस वन डाल दूंगा। मैंने क्या करा, अपने आई को फिर से इंक्रीमेंट करा, मतलब डिक्रीमेंट करा। अब आई जो है वो माइनस वन को पोजीशन पॉइंट कर रहा है, मीन्स अब मेरे पास एरे खत्म हो चुका है। तो इट मीन्स जब एरे मेरे पास खत्म हो गया तो this is my answer array. तो बस अब आपको क्या करना है, इसको रिवर्स करना है। तो जब आप इसको रिवर्स करोगे तो आपको जो आंसर मिलेगा कुछ ऐसे मिलेगा, minus one nine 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 minus one minus one minus one. और खुद से देख लो आप एक बार चेक करके कि क्या यही मेरे पास सीक्वेंस बन रहा है। टेन का next greater element to the right कोई नहीं है तो माइनस वन डाल दिया इसके लिए। सेवन का next just next greater element कौन है, नाइन है तो नाइन डाल दिया। फाइव का जस्ट नेक्स्ट ग्रेटर कौन है एलिमेंट, नाइन। फोर का जस्ट नेक्स्ट Greater Element कौन है, नियरेस्ट, नाइन। नाइन का जस्ट नेक्स्ट ग्रेटर नियरेस्ट कौन है, कोई नहीं है तो माइनस वन। टू का नेक्स्ट नियरेस्ट कौन है, ग्रेटर, कोई नहीं है, माइनस वन। वन का नेक्स्ट नियरेस्ट ग्रेटर कौन है, माइनस वन। तो this is how we have come up to the solution and this is how we are using the stack, ठीक है। तो यार कहीं भी कोई डाउट है तो आप कमेंट में पूछ सकते हो। बाकी एक बार Code देख लेते हैं इसका, ठीक है। So let's look at the code. तो देखो यार ये मेरे पास Java का Code मैं आपको पहले दिखाता हूँ, ठीक है। तो देखो मैंने क्या किया है, मैंने एक फंक्शन बनाया next greater element to the right which is accepting an array, जो कि एक एरे को एक्सेप्ट कर रहा है, ठीक है। इसको थोड़ा सा लेफ्ट साइड में हम पुश कर देते हैं, ठीक है, ग्रेट। तो ये क्या कर रहा है, एक एरे को एक्सेप्ट कर रहा है और उसका एन एक्सेप्ट कर रहा है। अब देखो मैंने क्या करा है, एक Stack लिया है इंटीजर का और एक एरे लिस्ट लिया है जिसके अंदर मैं अपने आंसर को स्टोर करूंगा, ठीक है। Let's say it is a answer, ठीक है, वी मैंने इसको बोल रखा है, ठीक है। अब देखो क्या कर रहे हैं हम, उल्टा चल रहे हैं, देखो एन माइनस वन से लेकर के जीरो तक चल रहा है। देखो स्टार्टिंग में क्या होगा, आपके पास Stack बिल्कुल एम्प्टी पड़ा होगा।
Stack आपके पास बिल्कुल एम्प्टी है, ठीक है। और ऑल्सो Stack का जो टॉप एलिमेंट है, Java में उसको पीक बोलते हैं, ठीक है। तो Stack का जो पीक एलिमेंट है वो जब तक आपके पास छोटा है, ध्यान से देखो, ध्यान से सोचो मैंने क्या बोला था कि जब जब आपके पास Stack के अंदर छोटा एलिमेंट मिलता रहेगा आप उसको पॉप करते रहोगे, ठीक है, पॉप करते रहोगे, ठीक है। तो अभी क्या है कि ये कंडीशन चलेगी और Stack अगर आपके पास एम्प्टी नहीं है, ठीक है, तो अभी तो क्योंकि इनिशियल तो Stack आपके पास एम्प्टी है, लेट से मैं इसको Code को आपको दो तीन उस पर रन करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो ये आपके पास एक एरे है, ठीक है, इसके कॉरेस्पॉन्डेंस जो आपको आंसर मिलना चाहिए वो मिलना चाहिए सेवन और थ्री का नेक्स्ट ग्रेटर नियरेस्ट कोई भी नहीं है माइनस वन और सेवन का भी माइनस वन, तो ये आपको आंसर मिलना चाहिए। देखता आता है कि नहीं आता। देखो अभी क्या है, आपके पास Stack एम्प्टी है और ये कह रहा है कि जब अगर Stack एम्प्टी नहीं है तो ही पॉप करना है, मीन्स ये कंडीशन तो फेल, ये चलेगी। क्या Stack एम्प्टी है? हाँ एम्प्टी है। तो आपने आंसर एरे में, इस वी एरे में आप क्या ऐड कर दो, माइनस वन को ऐड कर दो। मैंने माइनस वन को ऐड कर दिया। और अच्छा अगर इफ चलेगा तो एल्स चलेगा, तो ये तो चलेगा नहीं इफ, क्योंकि इफ चला है। और क्या करो, एस के अंदर पुश कर दो इस आई को, मैंने इस सेवन को मैंने पुश कर दिया, ठीक है, ग्रेट। अब क्या है, Stack के अंदर कुछ पड़ा हुआ है, ठीक है। अब आपके पास आई जो है वो यहाँ पे थ्री को पॉइंट कर रहा है। जब आई आपके पास थ्री को पॉइंट कर रहा है, इट मीन्स आप चेक करोगे क्या Stack एम्प्टी है, नहीं है, Stack एम्प्टी नहीं है, means condition true. And and क्या Stack का peak element mean top element क्या छोटा है ए आर ऑफ आई से? नहीं, छोटा भी नहीं है। Stack का जो टॉप एलिमेंट है छोटा भी नहीं है ए आर ऑफ आई से। तो क्या करना है, तो चेक करो, मीन्स वाइल लूप फिर से फेल हो गया, भाई ये कंडीशन फेल हो गई ना, छोटा नहीं है Stack का टॉप एलिमेंट छोटा नहीं है करंट आई से, ठीक है, बड़ा है, तो ये कंडीशन फेल होगी। तो मैं अब चेक करूंगा कंडीशन फेल किस वजह से हुई है, क्या Stack एम्प्टी है इस वजह से तो फेल नहीं हुई, नहीं इस वजह से फेल नहीं हुई है। क्या करना है अब, अगर इस वजह से फेल नहीं हुई मीन्स Stack का टॉप एलिमेंट जो है बड़ा है। खुद से सोचो भाई Stack का पीक एलिमेंट छोटा है, नहीं है, इस वजह से कंडीशन फेल हुई है। दूसरी कंडीशन में चेक कर रहा हूं कि क्या Stack एम्प्टी है, नहीं, Stack एम्प्टी भी नहीं है, Stack में कुछ है। इट मीन्स क्या होगा कि जो करंट आई है मेरे पास इसके कॉरेस्पॉन्डेंस जो टॉप पे एलिमेंट पड़ा हुआ है बड़ा है, और अगर वो बड़ा है तो मीन्स मुझे क्या करना है, इसके अंदर Stack का टॉप एलिमेंट को ऐड करना है, मीन्स सेवन को मैं ऐड कर दूंगा। तो मैंने ये कंडीशन चला दी, ठीक है। फाइनली मैं क्या करूंगा, इस Stack के अंदर इस पुश, इसको भी थ्री को भी पुश कर दूंगा, पुश कर दिया मैंने। अब मेरे पास आई जो है वो यहाँ पे आ गया फोर पे, ठीक है, फोर पे मेरे पास आई आ गया। अब मैं फिर से क्या करूंगा, देखो फिर से चेक करूंगा, मैं फिर से चेक कर रहा हूँ, क्या चेक कर रहा हूँ कि Stack मेरे पास एम्प्टी है, नहीं Stack एम्प्टी नहीं है। क्या Stack का पीक एलिमेंट छोटा है मेरे पास ए आर ऑफ आई से? हाँ देखो Stack का पीक एलिमेंट है मेरे पास थ्री और ये छोटा है फोर से, तो क्या करना है आपको, पॉप करना है। मैंने पॉप कर दिया यार। अब फिर से चेक करो, क्या Stack एम्प्टी तो नहीं हो गया? नहीं, Stack तो एम्प्टी नहीं हुआ। तो फिर क्या चेक करूंगा, क्या Stack का पीक एलिमेंट छोटा है मेरे पास ए आर ऑफ आई से? क्या सेवन छोटा है मेरे पास फोर से? नहीं, सेवन तो छोटा नहीं है, सेवन तो ग्रेटर है, मींस वाइल लूप फिर से फेल हो गया। अब मैं फिर से चेक करूंगा कि वाइल लूप जो फेल हुआ है किसकी वजह से हुआ है, क्या Stack एम्प्टी है इस वजह से हुआ है या फिर Stack का टॉप एलिमेंट बड़ा है इस वजह से हुआ है। तो मैंने चेक करा क्या Stack एम्प्टी है, नहीं Stack तो एम्प्टी नहीं है, Stack के अंदर तो एलिमेंट पड़ा हुआ है। तो अगर Stack के अंदर एलिमेंट पड़ा हुआ है तो आप क्या करोगे, आप वी के अंदर ऐड कर दोगे, वी के अंदर इसके वेक्टर के अंदर ऐड कर दोगे इसका टॉप एलिमेंट। तो आपने क्या करा, सेवन को ऐड कर दिया यहाँ पे, ठीक है, सेवन को आपने ऐड कर दिया और फाइनली क्या करा, आपने Stack के अंदर पुश कर दिया फोर को, ठीक है, आपने Stack के अंदर पुश कर दिया फोर को, ठीक है, ग्रेट। तो इस तरीके से आपको एरे मिल गया। अच्छा ये यहाँ पे थोड़ी मिस्टेक हो गई थी, ये सेवन है, ठीक है, ये सेवन है, ठीक है, ग्रेट। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखना है, ठीक है। तो अभी देखो अगर आप इसको रिवर्स करोगे, अच्छा फाइनली क्या करना है, जब आपके पास अब आई जब आपके पास डिक्रीमेंट होगा तो वो रॉन्ग पोजीशन को पॉइंट आउट कर रहा होगा, मीन्स अब आपके पास ये फॉर लूप नहीं चलेगा अंदर, और जब फॉर लूप नहीं चलेगा तो आपको क्या करना है, लास्ट में आपको इस कलेक्शन को, इस एरे को रिवर्स करना है, इस वी एरे को रिवर्स करना है। रिवर्स करने के बाद आपको जो आंसर मिलेगा वो ये मिलेगा और फाइनली आप इसको रिटर्न कर रहे हो। मैं आपको मेन फंक्शन दिखा देता हूँ एक बार। तो main function is nothing but main function सिर्फ इतना है कि मैंने एक लिस्ट में एक्सेप्ट कर रखा है इस फंक्शन जो भी रिटर्न कर रहा है और फिर फाइनल उसको प्रिंट करा रखा है। एक बार इस चीज़ को जो है हम C++ के Code में भी एक बार देख लेते हैं, ठीक है, सो दैट कि आप लोग को प्रॉब्लम ना हो समझने में। तो देखो यार ये मेरे पास C++ का Code है। तो if you are not familiar with S T L library, तो मैंने पिछली वीडियो में आपको एक लिंक दिखाया था, ठीक है, इससे पिछली से पिछली वीडियो में शायद एक यूजिंग इनबिल्ट डेटा स्ट्रक्चर की से वो वीडियो थी, तो उसको आप दे जाके देखो एक बार। तो मैंने Stack बना, एक मैंने एक वेक्टर बना रखा है, ठीक है। मैं उल्टा स्टार्ट करूँ अगेन, देखो सेम कंडीशन मैंने वो लिख रखी है जो मैंने Java में लिखी है, ठीक है। तो आप उस चीज़ को एक बार चेक कर सकते हो। बस इतना अंतर है कि यहाँ पे पुश करने के लिए पुश बैक लिखते हैं वेक्टर के अंदर, Stack में पुश करने के लिए पुश लिखते हैं, वहाँ पे पुश Java में Stack में पुश करने के लिए पुश लिखते हैं और वेक्टर में पुश करने के लिए वहाँ पे ऐड लिखते हैं, ठीक है, इतना सा अंतर है। दूसरा अंतर क्या है कि वहाँ पे Stack का टॉप एलिमेंट फेच करने के लिए हम एस डॉट पीक लिखते हैं और C++ के अंदर एस डॉट टॉप लिखते हैं। तो ये थोड़ा सा डिफरेंस है, अगर आपको ये चीज़ समझ आ रही है तो आई थिंक आप कर लोगे ईजिली, ठीक है। एक बार Python का Code भी दिखा देते हैं क्योंकि Python में हम थोड़ा सा डिफरेंटली करते हैं, मतलब डिफरेंट तो ऐसा कुछ भी नहीं है, बट स्टिल Python वालों को एक बार दिखा दूंगा तो मेरे लिए सेटिस्फेक्शन वाली फीलिंग रहेगी वो, ठीक है। तो यार देखो यहाँ पे हम क्या करते हैं, Stack को ऐसे लेते हैं और वी को भी हम ऐसे लेंगे। लिस्ट मैंने आपको बताया था कि हम इस, एक लिस्ट को एज एन Stack यूज कर सकते हैं। अब देखो Stack का टॉप एलिमेंट अगर आपको फैच करना है तो दोस्त आप एस ऑफ माइनस वन लिखोगे। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ कि जब भी आप एक लिस्ट के अंदर कुछ एलिमेंट्स को डालते हो तो जो लास्ट एलिमेंट होता है आप उसको निगेटिव इंडेक्सिंग से माइनस वन करके फैच कर सकते हो। तो यहाँ पे जहाँ पे हर जगह मैंने Java और C++ में एस डॉट पी के एस डॉट पॉप लिखा है, वहाँ पे आप एस डॉट माइनस वन लिखोगे, एस ऑफ माइनस वन। इस तरीके से देखो मैं हर जगह एस ऑफ माइनस वन लिख रहा हूँ, ठीक है। जहाँ भी मेरे को एस डॉट पी के एस डॉट टॉप निकालना है मैं वहाँ पे एस ऑफ माइनस वन लिखूंगा Python के अंदर, ठीक है। Stack का साइज करने के लिए मैं लेंथ ऑफ एस यूज कर रहा हूँ कि अगर लेंथ ऑफ एस जीरो नहीं है और Stack का साइज मेरे पास less than equals to array of minus one है, आई है, तो तभी मैं उस चीज़ को चला रहा हूँ, पॉप कर रहा हूँ, ठीक है। तो यार थोड़ा सा बेसिकली क्या है, आपको एक बार देखो मुझे पता है कि थोड़ी प्रॉब्लम टफ थी और थोड़ा इसमें ज़्यादा कुछ समझने के लिए है, तो मैं बस इतना ही रिकमेंड करूँगा आप एक बार पेन पेपर उठाओ, ठीक है, और इस Stack से खुद एक एरे, एक, एक एरे लो और जो जो मैंने बोला है ना उसको खुद से कर करके देखो एक बार, साथ के साथ करते करते चलो।
आपको हंड्रेड वन परसेंट समझ में आ जाएगा, ठीक है। नहीं आता तो आप कमेंट में लिखो भाई साहब, कमेंट में ही क्लियर कर दूंगा, ठीक है, ऐसे लिख करके, ठीक है। तो इस चीज़ की टेंशन थोड़ा सा जो आप ले रहे हो उसको छोड़ो और थोड़ा सा पेन पेपर उठाओ और करने की कोशिश करो, आप कर लोगे। इसी video में मैंने थोड़ा ज़्यादा टाइम लिया यार, क्योंकि एक नई प्रॉब्लम थी, बिल्कुल डिफरेंट थी, ठीक है। अगली video में हम बात करेंगे next greater element, nearest next greater element to the left, और ये देखेंगे कि कितना छोटा सा वेरिएशन है, बहुत छोटा सा वेरिएशन होगा और आप उसको एकदम क्विकली समझ लोगे, ठीक है। सो उम्मीद है कि आप लोग को बढ़िया से समझ में आया होगा, नहीं समझ में आया होगा तो आ जाएगा, एक बार video देख लो फिर से, ठीक है। और नेक्स्ट video में मिलते हैं, मस्त मस्त प्रॉब्लम करेंगे, ठीक है। और that's all from my side for this video, मिलते हैं नेक्स्ट video में, बाय बाय फॉर नाउ।